Hello students, welcome to EDUVECTOR and this is Manisha Sharma. तो कैसे हैं आप? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं human eye and the colourful world, जो हमारा चैप्टर था जो हमने फिजिक्स में कंप्लीट किए थे दो चैप्टर्स, एक लाइट और एक Human Eye, जिसमें से हम light chapter with NCERT questions complete कर चुके हैं। हमारा human eye and the colourful world ये हमने कंप्लीट कर लिया था और आज इसके हम NCERT क्वेश्चंस को देखेंगे। क्लियर? तो इससे आपका क्या होगा, रिवीजन भी हो जाएगा एक तरीके से, और बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐसी भी हैं जो हम पहले लेक्चर्स के बीच में पढ़ा चुके हैं वो फिर से रिपीट होंगी, तो मैंने फिर भी उनको एक बार थोड़ा सा ब्रीफ में डाल दिया है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आपके NCERT book page number 190 से। उसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what is meant by the power of accommodation of the eye. Power of accommodation of the eye का क्या मतलब होता है? पावर, पावर का मतलब मैंने आपको बताई थी, पावर का मतलब होता है एबिलिटी। क्या होता है पावर का मतलब? एबिलिटी। तो हमारी आई कहाँ तक कोई चीज़ देख सकती है, कितना दूर तक जा सकती है, उनकी स्ट्रेंथ या उनकी एबिलिटी कितनी पास तक रह सकती है, किस तरीके से हम आ, चेंज कर सकते हैं आ, अपनी ऑब्जेक्ट को कि कहाँ हम क्लियर विजिबल हैं, कहाँ नहीं है क्लियर विजिबल। ठीक है, तो उसे उसकी क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन बोलते हैं। आई की क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन बोलते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल, अब इस जो आप टेंथ क्लास में उस एज में मोस्टली एट्टी, एट्टी परसेंट के आसपास स्टूडेंट्स सबने अपना आई टेस्ट कराई होंगी। तो आप क्या करते हैं कि जब आप आई टेस्ट के पास क्लिनिक पे जाते हैं आई टेस्ट कराने के लिए, तो वहाँ पर क्या होता है, वो आपको कुछ स्पेक्स टाइप देते हैं। ठीक है, तो आपको उसमें क्या होता है कि यहाँ पे ऐसे राउंड राउंड फिगर जो राउंड होता है, इसमें क्या करते हैं, होल छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, वो लेंस डालते हैं और वहाँ पे चेक करते हैं कि कितनी, फिर आपसे कुछ यहाँ पर लिखा होता है तो वहाँ पे कुछ रीडिंग करवाएँगे। ठीक है, तो ये क्या होता है कि वो एबिलिटी चेक करते हैं कि क्या आपको इतना छोटा दिख रहा है या इतना छोटा दिख रहा है। तो वो हमारी क्या होती है, पावर ऑफ अकोमोडेशन होती है। वो लेंस फिर से चेंज करते रहेंगे, फिर आपसे पूछेंगे इस तरीके से। तो हमारी जो एबिलिटी है आई की कि वो कितना फोकस कर सकती है दूर तक के ऑब्जेक्ट्स के लिए, पास तक के ऑब्जेक्ट्स के लिए। ठीक है, हम उसे चेंज कर रहे हैं बार बार, उसकी फोकल लेंथ को हम बार बार चेंज करके हम जो उसे देख रहे हैं, उसे पहचान रहे हैं, तो उसी को हम बोलते हैं power of accommodation of an eye. Clear है? तो the ability of the eye, eye की वो ability To focus the distant objects, मतलब जिसको फोकस कर सके दूर के ऑब्जेक्ट्स के लिए as well as the nearby objects. अब मानो यहाँ पर आपको यहाँ पे एक छोटा छोटा लिख दिया हमने, यहाँ पे ए बी सी डी यहाँ पे लिख दिया, आपको ये दिखाई दिया। फिर हमने क्या किया कि इतना बड़ा बड़ा यहाँ पे, यहाँ पे कहीं जाके इतना बड़ा बड़ा ए बी सी डी लिख दिया, हो सकता है आपको ये दिखाई ना दे। क्लियर? तो ये हमें आ, क्या कहते हैं, हमारी एक एबिलिटी होती है कि कहाँ तक हम दूर का ऑब्जेक्ट कितना पास, कितना अच्छे से दूर का ऑब्जेक्ट देख पा रहे हैं, कितना अच्छे से हम पास का ऑब्जेक्ट देख पा रहे हैं। अभी जो बार बार ये फ्रेम वहाँ से फिर चेंज होता है, उसे वो हम क्या करते हैं, on the objects on the retina by changing the focal length, जो उसकी फोकल लेंथ चेंज करने के बार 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 बार, ठीक है, लेंस को बार बार हम चेंज करते हैं, एक बार वन का डाले, एक बार टू, तो इसमें क्या होता है, इसी को हम बोलते हैं अकोमोडेशन। ठीक है, clear. Now question number second. वैसे तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये डिफेक्ट ऑफ विजन का है, बट फिर भी एक बार मैंने इसे डाल दिया क्योंकि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट मुझे लगा, बट डिफेक्ट ऑफ विजन हमारे उसमें है ही नहीं कोर्स में, बट फिर भी हम इसे पढ़ लेते हैं, आगे शायद ऐसा एक आधा क्वेश्चन मिल जाए, हो सकता है ऐसा। A person with a myopic eye, अब मायोपिक आई का मतलब क्या हुआ, शॉर्ट साइटेडनेस। मैंने आपको ज़्यादा इसमें कुछ बताया नहीं है, थोड़ा बहुत ही बताया। या आप नॉर्मल बोल दो कि एक पर्सन है जिसे बियॉन्ड 1.2 मीटर के बाद के ऑब्जेक्ट्स नहीं दिखाई दे रहे हैं, अब उसमें हम कौन सा करेक्टिव लेंस लगाएँ जिससे कि वो प्रॉपर विजन फिर से आ जाए। ये हमारे पास 1.2 मीटर पे यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा है। अब हम एक बात खुद बताओ, कौन सा लेंस, कौन सा हम लेंस, करेक्टिव लेंस लगाएँ जिससे कि हमें प्रॉपर विजन दिखाई दे जाए। बियॉन्ड, इससे बाद का नहीं दिखाई दे रहा है, तो हम ऑब्वियसली इसमें क्या लगाएँगे, कॉन्केव लेंस, जिससे कि ये और ज़्यादा डाइवर्ज हो जाएँगी और यहाँ जाकर मिलेंगी। अब देखो इसे मैं एक आपको एक एग्जाम्पल से नॉर्मली समझा देती हूँ जिससे कि आपको बहुत अच्छे से इसे समझ जाए। अब देखो ये आपकी आई है, सिर्फ एज्यूम करना, रियलिटी में नहीं है ये, क्लियर। ये माना कि हमें ये 1.2 मीटर पर, ये कोई ऑब्जेक्ट 1.2 मीटर पर रखा है, ठीक है, और ये आपका यहाँ पर रेटिना है। हमें बोला जा रहा है कि अब ये 1.2 मीटर से, अब आई में क्या होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है जो इसे कन्वर्ज कर देता है। अब बोला जा रहा है कि इससे बाद के ऑब्जेक्ट को नहीं देख पा रही है जो हमारी आई है। मानो हमने अगर ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे भी कोई ऑब्जेक्ट रख दिया, वो उसे नहीं देख पा रहा है, तो यहीं पे आके ये खत्म हो जा रही है। तो हम इसमें क्या करेंगे, अगर हम इस ऑब्जेक्ट या फिर हम इस आई से पहले यहाँ पर कॉन्केव लेंस लगा दें तो ये ऑब्जेक्ट ऐसे लगा, थोड़ा और फैलेगी, ऐसे क्या हो जाएगी, फैल जाएगी, क्योंकि कॉन्केव लेंस क्या करता है, उसे डाइवर्ज कर देता है। फैलने के बाद जो यहाँ पे फिर जो कॉन्वेक्स लेंस होता है उससे फिर यहाँ कन्वर्ज हो जाएगी, तो अब उसे क्या होगा, दूर का भी दिखेगा, ठीक है, तो अब उसे वो दूर का भी दिखाई देगा। तो बस इसमें इतना ज़्यादा वो नहीं, यूज़ नहीं करना कि क्या है क्या नहीं है, ये तो सिर्फ एक नॉर्मली शायद क्वेश्चन मैंने ऐसे डाल दिया प्रॉपर विजन के लिए।
तो ऐसे अगर वो कहे कि थोड़ा पास का नहीं दिखाई दे रहा है, पास का नहीं दिखाई देगा तो हम उसमें क्या करेंगे, कन्वर्जिंग लेंस और लगा देंगे तो दो हो जाएंगे हमारे पास, तो हम ऐसे भाई चलो ठीक है हम आ जाते हैं पास पास, ठीक है, आगे समझ। The proper vision of myopic eye can be restored by using concave lens of suitable power. अब आप इसे जो भी है, अब आप इसे जो भी समझें, ये वैसे क्वेश्चन है नहीं है आपके, जो फिलहाल 2021 के बैच में ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, बट फिर भी मैंने इसे जब ये जब लिख दिया तो फिर मैंने सोचा समझा ही देते हैं। Question number 3, what are the far point and the near points of the human eye with normal vision. अब एक बात बताओ, अगर हमारे पास हमारी नॉर्मल विजन है तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो फार पॉइंट होगा कि वो कितनी दूर तक देख सकता है। अब भाई हमारी आई में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई डिफेक्ट नहीं है, हमारे पास एक फार पॉइंट है और एक नियर पॉइंट है, ठीक है। अब एक बात बताओ, हमारी आंखों की कोई तो एक लिमिट होगी कि हाँ वो इससे दूर तक का नहीं देख सकती हैं, इससे पास नहीं देख सकती। तो अगर हम दूर तक का देखें तो दूर तक का हमारी आंखें कितनी भी दूर तक का देख सकती हैं। अगर हम नॉर्मल विजन में आते हैं तो हमारी आंखें इन्फिनिटी तक देख सकती हैं, ठीक है। हमें नहीं पता कहाँ तक हो सकता है, अगर सब कुछ खाली हो तो हम बहुत दूर तक देख पाएँ, ऐसा भी हो सकता है। तो ये माना गया है कि जो फार पॉइंट होता है ह्यूमन आई का नॉर्मल विजन के साथ, वो इन्फिनिटी होता है। भाई देखो, अगर नॉर्मल विजन नहीं है, अगर उसकी आंखों में कुछ ना कुछ किसी की प्रॉब्लम है, तो ऑब्वियसली फिर तो उसे लेंस यूज़ करने पड़ेंगे, तो वो नॉर्मल विजन में नहीं आता है। नियर पॉइंट, अब पास का भी तो मानो ये बुक है और यहाँ पर आपकी एक सुंदर सी आंख है, तो आप क्या करोगे कि इसे देखने की कोई तो लिमिट होगी। पहले यहाँ थी, दिखाई दे रहा था, हमने थोड़ा सोचा और कोशिश करते हैं, देखते हैं कहाँ नहीं दिखता है। यहाँ थी, अब भी दिखाई दे रहा है उसे, यहाँ थी, अब भी दिखाई दे रहा है। लेकिन जब वो इससे आगे गई तो हमारी आंखों ने क्या किया, आपको आपने देखा होगा तो हमारी आंखें थोड़ा ब्लिंक करने लगती हैं, अब वो नहीं देख पा रही हैं, हमारी आंखें बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं उसे स्ट्रेस ले रही हैं, ठीक है, अब नहीं देख पा रही। तो जब हमने इससे अपनी आंख की जो डिस्टेंस है, अपनी आई की डिस्टेंस मेजर की, तो हम पता चला कि 25 सेंटीमीटर, हमारी आंखों से 25 सेंटीमीटर तक ही पास हम देख सकते हैं। इससे पास जाते ही हमारी आईज स्ट्रेस फील करने लगती हैं, ठीक है। नहीं मानते तो आप इसे एक बुक को या फिर पेन की निब को आप ऐसे करके देख सकते हैं, तो हो सकता है आपको थोड़ा समझ में आ जाए। अब आप डिस्टेंस तो मेजर नहीं कर सकते, बट अगर आपके नॉर्मल विजन है तो ऑब्वियसली वो 25 सेंटीमीटर से कम पे नहीं देख पाएंगे। क्लियर? तो फार पॉइंट समझ में आया। अगर हम ठीक ठाक है, हमारी आंखों में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, हालांकि ऐसा अब नहीं होता है, सबको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो हम बहुत दूर तक का तो देख सकते हैं, इन्फिनिटी तक, और बहुत पास में हम सिर्फ 75 सेंटीमीटर से ज़्यादा पास नहीं देख सकते। ठीक है, क्लियर हुआ?
अब हमारे एक्सरसाइज क्वेश्चन आ जाते हैं NCERT बुक के, ठीक है, जो कि आपके पेजेस 197 और 198 पर हैं। तो एक एक क्वेश्चन को अब देखते हैं, समझते हैं, करते हैं, स्टार्ट करते हैं। The human eye can focus objects at different distances. अब Human eye ऑब्जेक्ट को फोकस कराती अलग अलग डिस्टेंसेस पे, हमने एडजस्ट किया आई लेंस को। तो अब एक बात बताओ, ये किस वजह से हो रहा है? अभी मैंने आपको जस्ट अभी बताया, आपको शायद आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन था कि अगर हम अलग अलग डिस्टेंसेस पे कोई चीज़ को फोकस कराएँगे अपनी आईज से, बार बार एडजस्ट कर रहे हैं, वो जो मैंने आपको स्पेक्स वाला सीन, स्पेक्स वाला बताया था, ठीक है, हम बार बार एडजस्ट कर रहे हैं उसमें जो भी लेंसेज डाल डाल के बार बार एडजस्ट कर रहे हैं, तो क्या है वो हमारी आई की अकोमोडेशन। प्रेसबायोपिया नहीं, ऐसा तो मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं है। नियर साइटेडनेस, ऐसा भी कुछ नहीं मैंने पढ़ाया। फार साइटेडनेस नो। तो आंसर हुआ हमारा करेक्ट आंसर क्या है? अकोमोडेशन। क्लियर है? अकोमोडेशन का मतलब अभी मैंने आपको बताया कि जब हम फोकल लेंथ को एडजस्ट कर करके हम अलग-अलग डिस्टेंसेस पर ऑब्जेक्ट्स फोकस कराते हैं तो उसी को हम अकोमोडेशन बोलते हैं, ठीक है। Now question number second, the human eye forms the image of an object at its. Wow, क्या क्वेश्चन है ये, तो कोई छोटा बच्चा भी बता देगा कि ऑब्जेक्ट की इमेज कहाँ बनती है। अब ये तो मैं ना भी बताऊं तो भी चलेगा। कॉर्निया पर? नो। इरिस पर? नो। प्यूपिल पर? नहीं। रेटिना पर। कम से कम जितनी बार मैंने ये चैप्टर पढ़ाया उसमें हर बार एक ही बात बोलेगी, इमेज बनती है रेटिना पर, इमेज बनती है रेटिना पर। हो सकता है कभी रेटिना से बाहर बन जाए, तब हम उस, तब हमारी आंखों में कुछ प्रॉब्लम है। रेटिना से पहले बन गई तब हमारी आंखों में कुछ प्रॉब्लम है। इमेज कहाँ बनेगी? रेटिना पर। और कैसी बनती है? उल्टी लटकी हुई। Clear? Next question, the least distance of distinct vision for a young adult with a normal vision. अभी हम ये पढ़कर आ रहे हैं धीरे धीरे कि नॉर्मल विजन में दूर की बात अगर कहेगा तो इन्फिनिटी और अगर पास की बात कहेगा तो 25 सेंटीमीटर। अब इसमें क्या समझाना, सीधा सीधा क्वेश्चन है। बट कभी-कभी बच्चे क्या करते हैं, इसे मीटर को इतनी हड़बड़ी रहती है कि इसे टिक करके आ जाएंगे और आंसर गलत, जीरो मार्क। ऐसा नहीं करना है। क्वेश्चन ध्यान से, क्वेश्चन अगर आपको समझ में आ गया तो उसके ऑप्शंस ध्यान से पढ़ो, अदरवाइज कुछ नहीं होगा। Next question number fourth, the change in focal length of an eye lens is caused by the action of. अब अगर मैं आपसे कहूँ कि प्रॉपर्टी कौन सी होती है जब हम फोकल लेंथ आई लेंस की बार बार एडजस्ट करते हैं, चेंज करते हैं, तो वो हो गई क्या? अकोमोडेशन। अब एक बात बताओ, ये किस वजह से ये जो हम बार बार चेंज कर रहे हैं आई लेंस की फोकल लेंथ में बार बार चेंज करे जा रहे हैं, तो कौन सी चीज़ों पे इसमें सबसे ज़्यादा काम हो रहा है? हमारा सबसे ज़्यादा काम हो रहा है सीलियरी मसल्स पर। जो हमारी सीलियरी मसल्स कुछ इस टाइप से बनी हुई थी, जो इस टाइप से कुछ बनी हुई थी, तो इन पे क्या हो रहा है, इन पे थोड़ा स्ट्रेस, स्ट्रेस आएगा, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जो इसमें वर्क करती हैं वो हमारी सिलियरी मसल्स होती हैं। Clear? Now question number 5, a person needs a lens of a power. अब मानो किसी पर्सन को एक पावर की जरूरत है 5.5 diopters for correcting his distance vision. उसे 5.5 डायोप्टर्स की जरूरत पड़ी। कितने की पड़ी? उसे पड़ी 5.5 डायोप्टर्स की उसे जरूरत पड़ी अपने विजन को ठीक करने के लिए। उसे इतने का, या फिर हम कह सकते हैं स्पेक्स की जरूरत पड़ी या कुछ भी। और करेक्टिंग हिज नियर विजन, अगर उसे अपने पास वाले विजन को करेक्ट करना है तो उसे लेंस चाहिए प्लस 1.5 डायोप्टर्स के लिए। अब एक बात देखो, अगर उसे दूर वाले के लिए करना है तो उसे पड़ी जरूरत किसकी? 5.5 वाले की फर्स्ट केस में है। अगर मैं कहूँ नियर विजन के लिए तो उसे जरूरत पड़ी इतने की, ठीक है। उसने फोकल लेंथ पूछी है अलग अलग, बहुत ही आसान है। पहले हम फर्स्ट पार्ट करते हैं। तो पहले हम फर्स्ट पार्ट करेंगे, जब डिस्टेंट विजन में उसे पावर की जरूरत पड़ेगी 5.5 डायोप्टर्स, सॉल्व क्या करना है? फोकल लेंथ। अब मैंने जैसे कि आपको बताया हुआ है कि 1 P is equals to 1 upon F, ये कहते हैं हम हैं मीटर में, ठीक है। तो 5.5 यहाँ पे आया, 1 अपॉन एफ किसमें है? इन मीटर। अब अगर आप चाहो तो इसे सेंटीमीटर में भी चेंज कर सकते हैं, तो हम ये करेंगे कि एफ, एफ लिखें क्या, तो चलो इसे हम सेंटीमीटर में चेंज करके यहीं पर 100 कर देते हैं, ठीक है। तो एफ इज इक्वल्स टू, अब करते हैं हम क्रॉस मल्टीप्लाई, यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ 1 ले लिया, तो F is equals to 100 multiply 1 upon 5.5, और था हमारे पास कौन सा साइन? माइनस का। क्लियर? तो जब हम इसे अब सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा 11, अ, यहाँ पर और 5 टू जो 10, ये हुआ हमारे पास 200 ओवर 11, तो उसे डिवाइड करो तो कितना हो जाएगा 11 वन टाइम, 9 8 टाइम्स, 88, फिर से 2.0, फिर 18, आई थिंक यही आएगा। F is equals to minus eighteen point eighteen, ठीक है। तो क्या हुई हमारी फोकल लेंथ, ये हमारी फोकल लेंथ कब निकल के आई? जब डिस्टेंट विजन पे हमें पावर की जरूरत थी कितनी, हमें पावर की जरूरत थी माइनस फाइव पॉइंट फाइव डायप्टर। क्लियर है? अब इसके बाद ये हमें किसमें मिली? डिस्टेंट विजन में। अब दूसरा पार्ट क्या देखना है हमें, नियर विजन में कितनी होगी, ठीक है। अब एक बात बताओ, इसमें जो माइनस का साइन लगा हुआ है पावर पे, अगर हमारे पास या तो पावर से चेक कर लो या फिर फोकल लेंथ से चेक कर लो। ये जो माइनस का साइन है क्या इंडिकेट करता है, कौन सा लेंस है ये? ये लेंस है हमारे पास कॉन्केव लेंस। अगर फोकल लेंथ माइनस की है तो फोकल लेंथ माइनस की होती किस चीज में हो जाएगा, कॉन्केव लेंस कन्वर्ट हो जाएगा ये। क्लियर है? पावर माइनस की है।
अब हम करते हैं नियर विजन के लिए, ठीक है। नियर विजन के लिए उसे पावर की जरूरत है प्लस वन पॉइंट फाइव डायप्टर्स की। सेम है, ऐसे ही सॉल्व करना है, one upon F in metres. Clear. ये हमने निकाला है one point five is equal to, हमसे सेंटीमीटर में कर लेते हैं हंड्रेड करके, तो हंड्रेड ओवर एफ, फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई, तो F is equals to hundred over one point five. अब ये भी अपना जाएँगे पॉइंट हटा के ऊपर टेन में पहुँच जाएँगे, और जाने के बाद क्या बोलेंगे ये कि फाइव थ्री जो फिफ्टीन एंड फाइव टू जो टेन। अब ये हुआ टू हंड्रेड ओवर थ्री, और तो हमारे यहाँ से फोकल लेंथ निकल के कितनी आएगी, थ्री सिक्स जो एटीन ट्वेंटी, थ्री सिक्स जो एटीन पॉइंट यही आएगी। लेकिन किस चीज़ की निकली है ये, सेंटीमीटर में प्लस में, तो प्लस का प्लस साइन क्या इंडिकेट करता है, ये कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस। कौन सा लेंस है ये, कॉन्वेक्स लेंस। और कॉन्वेक्स लेंस हमारा, सॉरी ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया, कुछ इस टाइप से बनता है। क्लियर है, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा प्लस साइन वाला और माइनस साइन वाला जो भी है। अब देखो, अब ये हमारे पास क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर फाइव, जो आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो भी आपके कोर्स में नहीं है, क्योंकि वो आपके syllabus से टॉपिक बाहर हो गया, तो इसलिए मैंने उसके क्वेश्चंस भी नहीं कराए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है वो भी आपके कोर्स से बाहर है। एट है आ, वो भी आपके क्वेश्चन कोर्स से बाहर है शायद। नाइन है फिर ये question. Clear. What happens to the image distance in the eye when we increase the distance of an object from the eye? अब एक बात देखो कि हमारी इमेज डिस्टेंस, अगर हम ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को बढ़ाते चले जाए तो हमारी इमेज की डिस्टेंस में क्या इफेक्ट पड़ेगा। अब एक बात देखो, हमें वो समझ में आती है क्या चीज़ जो मैं अभी मैंने बताई थी, नियर विजन, नियर विजन भी हमें पता है, सॉरी हाँ नियर बाय डिस्टेंस, और ये हमें डिस्टेंट विजन भी पता है अपना नॉर्मल के लिए, ठीक है। अभी हमने बताया कि नियर विजन होता है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर और डिस्टेंट विजन होता है हमारे पास इन्फिनिटी। क्लियर है। तो अब एक बात बताओ, अगर हमारे पास नियर विजन पे हमने कोई ऑब्जेक्ट रख दिया, उसके बाद हमें क्या करना है, अब हम उसे कब देखते जाना है, अगर हम ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को बढ़ाएँ तो इमेज की डिस्टेंस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। अब जो हमारा नॉर्मल जो आई लेंस है, आई लेंस कैसा है, कॉन्वेक्स लेंस है, और जो हमारा रेटिना है, ये क्या है हमारे पास, रेटिना, ये अपनी जगह पे फिक्स है, ये दोनों कुछ नहीं करते हैं, वो तो हमारी आँखों में जो सिलियरी मसल्स वीक हो जाती हैं उन पे डिपेंड करता है कि वो हमारी इमेज कहाँ तक बनवा रहे हैं। ये अपनी जगह फिक्स है, ठीक है। ये नहीं है कि रेटिना दूर चला गया इसलिए हमारी इमेज बनी नहीं रही है, हम इमेज बनाए जा रहे हैं बनाए जा रहे हैं, अब रेटिना इतना दूर, रेटिना को इमेज नहीं बनवानी, वो आगे आगे भागे जा रहा है, ऐसा नहीं होता है। कॉन्वेक्स लेंस जो हमारी आई में होता है, आई लेंस, और जो रेटिना है उनके बीच में डिस्टेंस फिक्स्ड होती है, ठीक है, जो कि भगवान जी ने दी हुई है हम कह सकते हैं, जो कि चेंज नहीं हो सकती है, ठीक है। तो ये मैंने नॉर्मल बात लिख दी है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम इमेज डिस्टेंस आई की चेंज करते हैं, मतलब, अ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस चेंज करते हैं, तो क्या इफेक्ट पड़ेगा image distance inside the eye. अब वो बोल रहा है कि अंदर की बात मत पूछ रहे हैं हम, अगर आँखों में ही हम ऐसा कुछ करें तो, तो अगर हम बात करें कि जो इमेज डिस्टेंस है, डिस्टेंस आई लेंस और रेटिना के बीच की, जो इन दोनों के बीच की जो इमेज डिस्टेंस पर तो कोई इफेक्ट पड़ेगा ही नहीं, बिकॉज इमेज तो वहीं की वहीं बननी है, बननी तो यहीं पे ही है। चाहे आप यहाँ पर रखें तब भी यहीं बनेगी इमेज, यहाँ रखेंगे ऑब्जेक्ट तब भी यहीं बनेगी इमेज, यहाँ रखेंगे तब भी। ऑब्जेक्ट को कितना भी वो आप करें, कितना भी आगे पीछे कितना भी करें, ठीक है, लेकिन आपको क्या, लेकिन जो हमारी इमेज की डिस्टेंस है वो हमारी सेम ही रहेगी। मानो इमेज हमारी यहाँ बन रही है तो इमेज की डिस्टेंस हम यहाँ से यहाँ देखेंगे ना, इमेज तो हमारी सेम बन रही है इस कॉन्वेक्स लेंस से जाने के बाद जितनी बनेगी, ठीक है। तो बस नॉर्मल क्वेश्चन है, अगर आप चाहें तो इतना नहीं लिख सकते हैं, बट हम यहाँ से कर सकते हैं। When we increase the distance of an object from the eye there is no change, कोई भी चेंज नहीं होता है क्योंकि जो डिस्टेंस है हमारी आई लेंस और रेटिना के बीच में वो फिक्स्ड है, तो हमारी इमेज डिस्टेंस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। Clear? I hope you understand. Now question number 10। वैसे <coughs> सॉरी, क्वेश्चन नंबर 10 जो है वो हमारा है कि वाई डू स्टार्स ट्विंकल। अब ये क्वेश्चन मैं कम से कम बहुत बार समझा चुकी हूँ, अब कोई इस वाले क्वेश्चन में तो कुछ है ही नहीं ऐसा जो शायद मैंने ना समझाया हो और या आप ना समझ पाए हो। दो तीन बार मैं ये क्वेश्चन समझा चुकी हूँ और अगर आपको यहाँ पर समझ ना आए तो आप वीडियो के जो, अ, मैंने लेक्चर्स प्रोवाइड कराए हुए हैं उसमें जाकर समझेंगे तो शायद हो सकता है आपको वहाँ बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। क्लियर? अगर आपको वहाँ समझ ना आया हो तो आप यहाँ समझ लें, वो आप, आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर? अब देखो स्टार्स ट्विंकल कैसे करते हैं। अब मैं आपको एक बहुत अच्छे से तरीके से बता देती हूँ। अगर आपको यहाँ पे ना आए समझ में तो ऑब्वियसली आप वो क्या कहते हैं उसे लेक्चर के बीच में जाके देख सकते हैं। वहाँ तो मैंने पूरा डिटेल में थोड़ा टॉपिक से भी रिलेटेड था कि पहले एटमॉस्फेरिक refraction समझाया तो उसके जस्ट बाद था ये, तो थोड़ा और अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं सिर्फ टॉपिक पढ़ा, यहाँ पर सिर्फ ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स बताऊंगी। अब देखो जो हमारे पास स्टार्स हैं वो अपनी लाइट खुद एमिट करते हैं, ठीक है, इनके पास क्या होती है, अपनी खुद की लाइट होती है। अब इनकी खुद की लाइट होती है तो वो रात के टाइम शाइन भी करते रहते हैं। तो जब हम इस स्टार को देखते हैं तो हमें कभी-कभी दिखाई देता है कि वो ट्विंकल कर रहे हैं। अब हमें ये क्या समझ में आया कि वो ट्विंकल कर रहे हैं, उनके पास कुछ अपना ऑन ऑफ बटन है, जब चाहेंगे जब ऑन करेंगे, जब चाहेंगे जब ऑफ कर देंगे, ऐसा नहीं होता है। लेकिन फिर भी हमारे तक एक्चुअल में जो होता है कि हमारे तक वो इंटेंसिटी, वो जो लाइट है वो हमारे आंखों तक आते आते उसके साथ क्या होता है कि वो अपने आप ही चेंज हो जाती है, क्योंकि उसके पाथ बहुत बड़ा है। अगर हम स्टार्स को देखें तो एक पॉइंट सोर्सेज होते हैं स्टार्स। अगर हम अर्थ से स्टार्स को देखें तो ये हमारे पास क्या होते हैं, पॉइंट सोर्सेज होते हैं।
ठीक है, तो इनकी, अ, जो क्या कहते हैं, इनकी जो लाइट है हमारे तक आने तक ही क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा उस मतलब उसकी जो इंटेंसिटी है वो चेंज होती रहती है। और जो इंटेंसिटी चेंज होती है तो कभी-कभी में दिखते हैं वो ज़्यादा शाइन कर रहे हैं, कभी-कभी दिखते हैं थोड़ा डिम शाइन कर रहे हैं। तो इसी चीज़ को हम ट्विंकलिंग बोलते हैं, जो इफेक्ट ऑफ इल्यूजन है। ठीक है, तो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, ट्विंकलिंग बोलते हैं। और वो ऐसा होता क्यों है, वो पाथ चेंज क्यों होता है? वो पाथ इसलिए चेंज होता है बिकॉज एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन की वजह से। उसके रास्ते में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, उसकी जो लाइट हमारी आंखों तक पड़ेगी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। ये हमारे पास मीडियम्स हो गए, ठीक है, यहाँ पर खड़े हैं हम, तो जब यहाँ से अब ये देखना स्टार्ट करेंगे तो उसके पास क्या है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अब ये लाइट का आने का तरीका देखो, यहाँ से आएगी मीडियम वन, हो सकता है यहाँ से ऐसे चेंज हो जाए, ऐसे चेंज हो जाए, ऐसे चेंज हो जाए। तो इस तरीके से क्या होता है कि इस एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन की वजह से भाई जब ये लाइट अब यहाँ पर आएगी तो उसे सॉलिड भी मिलेगा, उसे लिक्विड भी मिलेगा, उसे गैस भी मिलेगा और लाइट को रास्ते में वैक्यूम भी मिलेगा, फ्री स्पेस भी। तो क्या होता है कि वो एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन वहां से आते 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 उसके पाथ में अपने आप ही मीडियम चेंज की वजह से, ये मानो मीडियम वन हुआ, ये मीडियम टू हुआ, ये मीडियम थ्री, तो मीडियम चेंज होने की वजह से अपने आप ही उसके पाथ में उसकी इंटेंसिटी में चेंज आता है, जिस वजह से हमें लगता है कि कभी वो ब्राइट ज़्यादा तेज़ शाइन कर जाता है, कभी वो डिम हो जाता है। ठीक है, अब मानो ये जो लाइट है वो डायरेक्ट क्या कर रही है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में आकर एंटर करी, उसे क्या मिलेगी, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट ऑप्टिकल इनकी डेंसिटीज हैं, अलग अलग इनकी फ्रिक्वेंसीज हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आया तो उसे कुछ अलग ही मिला, यहाँ पर उसे स्पेस मिला, यहाँ आते ही उसे मानो सॉलिड मिला। अब सॉलिड में क्या होगा, रेयरर टू डेंसर मीडियम होगा, तो क्या हो जाएगा, वो टुवर्ड्स द, अ, नॉर्मल हो जाएगा, थोड़ी लाइट झुक जाएगी, बेंड हो जाएगी। क्लियर है? तो क्या होगा कि अलग-अलग लेवल पर जाकर उसे अलग-अलग ऑप्टिकल डेंसिटीज मिलेंगी। ठीक है, तो जो कंटिन्यूसली हमारा एटमॉस्फेयर भी चेंज हो रहा है, कभी बहुत तेज कभी बहुत धीरे, तो लाइट जो भी स्टार से आ रही है एक मोमेंट से दूसरे मोमेंट में हमें क्या कर रही है, डिस्ट्रैक्ट कर रही है वो। ठीक है, तो कभी-कभी जो एटमॉस्फेयर होता है वो स्टार की लाइट को हम तक बहुत ज़्यादा पहुंचा दे-, पहुंचा देता है, जिससे हमें स्टार लगता है बहुत ब्राइट है। कभी-कभी एटमॉस्फेयर स्टार की लाइट को हम तक कम पहुंचा पाता है, जिस वजह से लगता है कि स्टार डिम दिखाई दे रहा है। क्लियर? तो जो स्टार की लाइट हमारी आंखों तक धीरे धीरे पड़ रही है, कभी इंक्रीज हो रही है कभी डिक्रीज हो रही है, दैट मीन्स कभी ब्राइट कभी डिम। ठीक है, इसीलिए हमें लगता है कि स्टार्स रात को ट्विंकल कर रहे हैं। ठीक है, तो बस यही लिखा है कि the twinkling of stars due to atmospheric refraction, atmospheric refraction की वजह से होता है ये।
एक मार्क में क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ इतना ही आंसर देना है, ठीक है। अब वो पूछ रहा है कि द कंटिन्यूसली, यही लिखा है कि जो कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है बार बार एटमॉस्फेयर, वो लाइट को रिफ्लेक्ट करा रहा है स्टार से, अलग अलग, one moment to the next, हर सेकेंड, हर मोमेंट पे। तो जब atmosphere, when the atmosphere reflects more star light, जब एटमॉस्फेयर ज्यादा स्टार लाइट को रिफ्लेक्ट कराएगा हम तक, तो स्टार को हम बोलेंगे ब्राइट है। जब एटमॉस्फेयर स्टार लाइट को हम पर तक लेस करवाएगा तो हम बोलेंगे कि वो कैसा है, वो डिम है। क्लियर है? तो इस तरीके से जो लाइट हमारी आँखों तक पड़ रही है वो कभी इंक्रीज कभी decrease continuously, and this is known as stars appear twinkle at night. अब इसी का ही एक अपोजिंग पार्टी आ गई। अब अपोजिशन पार्टी बोल रही है कि अच्छा स्टार्स भी हैं हमारे पास स्पेस में और प्लैनेट्स भी हैं, स्टार्स को तो तुम ट्विंकल बोल रहे हो कि वो ट्विंकल ट्विंकल कर रहे हैं, लेकिन प्लैनेट्स तो नहीं कर रहे हैं, वाई? अरे भाई स्टार्स कर रहे हैं, तुम नहीं कर रहे हो, तो उसका भी रीजन हम अभी बता देते हैं, उसमें कौन सी बड़ी बात है, उसका भी रीजन बता देते हैं। अब देखो ये स्टार्स थे हमारे पास बहुत दूर, ये क्या थे, बहुत दूर। अब ये हमारे पास कोई है क्या, प्लैनेट, ये है स्टार और ये है हमारे पास प्लैनेट, और ये हम यहाँ खड़े हैं अर्थ पर, वेट कर रहे हैं कि कौन सी चीज़ ट्विंकल करेगी और कौन सी चीज़ ट्विंकल नहीं करेगी, ठीक है। अब हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं, चलो अब इसने बोला कि ये क्या है, ये बहुत दूर है और ये इतना दूर है कि ये हमें पॉइंट सोर्स दिखाई देने लग जाते हैं। क्या दिखते हैं हमें, पॉइंट सोर्स। अगर हम अर्थ के रिस्पेक्ट में देखें, स्टार को देखें तो पॉइंट सोर्स है, लेकिन प्लैनेट उस हमारे थोड़े पास हैं एज कंपेयर टू स्टार्स, तो ये हमें पॉइंट सोर्स नहीं दिखाई देगा, एक बिग साइज एक बॉल या बिग साइज प्लैनेट दिखाई देगा। कैसा दिखाई देगा, बिग साइज दिखाई देगा, ठीक है। ये तो हमसे स्टार बहुत दूर है तो हमें क्या दिख रहे हैं, पॉइंट सोर्स, तो हम इन्हें <coughs> सॉरी, तो जो कंटिन्यूसली चेंजिंग एटमॉस्फेयर है उससे तो हमें स्टार्स क्या दिख रहे थे, वो ट्विंकल कर रहे हैं। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ जाएँ, हम प्लैनेट्स, प्लैनेट्स को देखें तो वो बहुत बड़े हैं, अब वो ट्विंकल तो नहीं कर सकते हैं। अब बड़े का इन द सेंस इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट पॉइंट सोर्सेज ऐसे हैं जिन पे refraction, एटमॉस्फेरिक refraction का इफेक्ट होगा और जिन पे नहीं होगा। तो मानो इस पे हुआ, इसने इसको दिया, इस पे नहीं हुआ, इसने नेग्लिजिबल कर दिया, इसको नेग्लिजिबल कर दिया, इसको नहीं, तो जो इसके अंदर जो लाइट, वो ब्राइट और डिम वाला जो सीन है वो इसी के अंदर चेंज हो जाता है, इसी के अंदर आता है और इसी के अंदर खत्म हो जाता है, इसके अंदर ही डिमनिश हो जाता है। तो जो डिमिंग इफेक्ट होता है जो मानो इनमें से कुछ पॉइंट सोर्सेज ऐसे हैं जिनमें ब्राइटर इफेक्ट है, कुछ ऐसे हैं जिसमें डिमिंग इफेक्ट है, तो उसे ओवरकम कर देता है। क्या करता है? ओवरकम। इस वजह से प्लैनेट्स ट्विंकल नहीं करता है। जो कंटिन्यूसली चेंज एटमॉस्फेयर है वो सिर्फ स्टार्स के लिए ही ट्विंकल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन जो लाइट प्लैनेट से आती है उसमें इफेक्ट नहीं करता। ठीक है, रिफ्लेक्शन की वजह से उसमें एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन है, इसमें एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन नहीं है, इसमें नॉर्मल रिफ्लेक्शन है। ठीक है, इस वजह से प्लैनेट ट्विंकल नहीं करते हैं। क्लियर? तो stars away appear very small to us because they are very far, so stars can be considered to be point sources of light. On the other hand, the planets appear to be quite big to us. तो कंटिन्यूसली जो चेंज है एटमॉस्फेयर में is unable to cause variations in the light coming from big size planet, because of which the planet does not twinkle at all. Clear? तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी कि कब स्टार ट्विंकल क्यों नहीं करता है, और वे ये चीज़ें वैसे मैंने सब बहुत अच्छे से आपको लेक्चर में समझाई हुई हैं, बट फिर भी चलो मैंने इसमें आया था टॉपिक तो मैंने इसमें बता दिया। ठीक है, अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does the sun appear reddish in the morning. अब सन अपीयर करता है, हमें पता है रेडिश मॉर्निंग में भी करता है और सनसेट में भी करता है, सनसेट या हम कह दें या इवनिंग कह दें। अब ये वाला भी पार्ट बहुत कहने को बहुत इजी है और समझने के लिए भी है। अब देखो, अब ये टाइम होगा सनराइज का और ये टाइम है हमारे पास सनसेट का। ठीक है, अब जब दोनों टाइम, अब हमें कहा है कि सनराइज के टाइम पर सन क्या है, बिल्कुल हॉरिजॉन के बिल्कुल पास है। हॉरिजॉन इन द सेंस हम यहाँ पर अर्थ की एक लेयर मान सकते हैं जो इक्वेटर टाइप होती है। ठीक है, तो अब मानो अब जब सन यहाँ से, ये सन है हमारे पास और ये क्या है, ये भी सन है, तो मॉर्निंग का टाइम जब है इसे यहाँ से इधर पहुंचना है, तो उसे क्या करना है, इधर से इधर जंप करना है, या फिर हम कह सकते हैं जब हमारे पास आ, मतलब सन बिल्कुल राइज करने वाला है उस टाइम की बात है। तो जब वो नियर द हो तो सनलाइट को क्या होता है कि एटमोसफेयर हमारे तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा रास्ता, जैसे ये हमारे हम ऑब्जर्वर्स हैं तो बहुत ज़्यादा रास्ता उसे बहुत डिस्टेंस कवर करके आना पड़ता है। ठीक है, जब वो बहुत डिस्टेंस कवर करके आती है तो जितना उसका ब्लू कलर था जो हमारे स्काई में होता है तो वो सारा ही स्कैटर हो चुका होता है, और जो इसका सन का जो रेड कलर है, जो रेड कलर है सिर्फ वही बचता है, जिस वजह से हमें क्या दिखाई देता है, वो हमें दिखाना स्टार्ट हो जाता है। क्लियर? इसलिए हमें लगता है कि सन कैसा है, सन रेड अपीयर कर रहा है। ठीक है, सॉरी, ठीक है। तो क्या होता है कि जो सनराइज के टाइम पे या सनसेट के टाइम पे हम ये भी देख सकते हैं, तो रेड लाइट ही हम तक पहुँचती है, वो इसलिए क्योंकि उसे ज़्यादा डिस्टेंस कवर करके आना पड़ता है। क्या होता है, उसे ज़्यादा डिस्टेंस कवर करके आना पड़ता है, ठीक है। तो उसकी जो भी हम मतलब कहेंगे कि सन हमें नहीं दिखाई दे रहा है या फिर जो राइजिंग सन है वो भी हमें रेड दिखता है और सेटिंग सन भी दिखता है, क्योंकि दोनों टाइम पे क्या होता है कि जितना उसका रेड कलर, जितना स्काई का ब्लू कलर था वो ऑलमोस्ट कंप्लीट स्कैटर हो चुका होता है। और हमें पता है कि रेड कलर स्कैटर नहीं होता है जल्दी सी, वो स्कैटर बिल्कुल, तो इस वजह से क्या होता है वो हमें ज़्यादा दूर तक दिखाई देता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, जो डेंजर सिग्नल है वो रेड बनाया हुआ है। क्लियर। अब इसी को चलो एक चीज़ और देख लेते हैं। अब जब हमारे पास जो सन नून में होता है, दोपहर के टाइम अगर हम देखें तो सन क्या होता है बिल्कुल, तो हमारे सर पे होता है बिल्कुल जैसे कहीं सन, तो उसे कवर करने के लिए कम डिस्टेंस देखनी पड़ती है, बहुत कम डिस्टेंस, इसलिए हम उस टाइम पे कोई लाइट पहुँच ही नहीं पाती है। इतनी स्पीड होती है इसकी कि ब्लू लाइट भी हम तक पहुँच ही नहीं पाएगी, ठीक है। तो जिस वजह से क्या हो जाता है, हमें वो वाइट कलर का दिखने लगता है। क्लियर। तो sun and the surrounding sky appear red at sunrise and sunset because at that time most of the blue color present in sunlight has been scattered out and away from our line of sight. ठीक है, बस रेड कलर बचता है जिसकी डायरेक्ट बीम हमारी आँखों तक पहुँच जाती है। अब ये भी पता है हमें कि रेड कलर की वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है तो बहुत दूर तक जाएगा वो। क्लियर। अब why does the sky appear dark instead of blue to an astronaut? अब एस्ट्रोनॉट को स्काई, अगर हम मून पर हैं, यहाँ पर हम मून पर हैं, थोड़ा ज़्यादा ही अजीब बन गया है मून, और यहाँ पर कोई एस्ट्रोनॉट है मून पर, तो उसे अगर वो उधर से अपने इधर से स्काई देखेगा तो उसे वो ब्लैक दिखाई देता है, डार्क मीन्स ब्लैक दिखाई देगा, अब ब्लू नहीं दिखाई देगा। क्यों? अब हमें यहाँ से कभी कोई स्काई ब्लू दिखाई देता है ना, तो एस्ट्रोनॉट को मून पे जाकर नहीं दिखेगा। क्यों? वो इसलिए क्योंकि जो वहाँ पर क्या होता है, हमें ब्लू इसलिए दिखाई देता है क्योंकि वो एटमॉस्फेयर है हमारी अर्थ पर, और एटमॉस्फेयर से ही होता है एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेरिक refraction, और उसी से ही होता है स्कैटरिंग। स्कैटरिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल एटमॉस्फेयर ही है। अब जब एटमॉस्फेयर ही नहीं है तो हम कह सकते हैं कि स्कैटरिंग भी नहीं होगी। स्कैटरिंग नहीं होगी तो विबग्योर जी का आना बिल्कुल वर्जित कहते हैं जैसे वो होता है। क्लियर? तो हम कह सकते हैं there is no scattering of blue component of white light तो which can reach the eyes of an astronaut in outer space. तो इसीलिए वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उसे अपने चारों तरफ क्या दिखता है, डार्क कलर, ब्लैक, ब्लू की जगह। ठीक है, आगे समझ में? So thank you so much, thanks a lot. अब हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट हुआ है विद NCERT क्वेश्चंस, तो इसीलिए बस पढ़ते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि आप को नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल जाए। ठीक है, टेक केयर, गॉड ब्लेस।